नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है मेरे चैनल पे जिसका नाम है smart texture. तो दोस्तों एक बार फिर से मैं एक brand new texture 3D texture लेके आ गया हूँ, जो ब्लैक, सिल्वर, कॉपर और गोल्ड का कॉम्बिनेशन होगा, जो एक प्रकार से एक 3D texture होगा। देखिए दोस्तों कितनी शानदार, आप जहाँ पे भी लगाओगे, जाओ अगर हॉल हो चाहे बेडरूम हो, बहुत ही शानदार लगने वाली है दोस्तों। तो देखिए दोस्तों ये texture कैसे बनाई है, इसकी शुरुआत करते हैं। तो हाफ इंची की मास्किंग टेप मैंने ले ली है और ये 40 सेंटीमीटर के दूरी पे इस तरह से हमने क्रॉस में लगाया है। आप बिल्कुल वीडियो में देख सकते हैं 40 सेंटीमीटर की दूरी के हिसाब से मैंने ये मास्किंग टेप लगाया है। दोस्तों बहुत ही आज की वीडियो छोटी सी वीडियो होने वाली है, लेकिन बहुत ही शानदार वीडियो होने वाली है। तो आप बीच में थोड़ा भी स्किप ना करें दोस्तों, कि बीच बीच में आपको इम्पोर्टेंट चीज़ें मैं बताता रहूँगा दोस्तों। तो फिर ये लग जाने के बाद मैंने ये royale play silver colour लिया है, जो ये royale play silver वही है asianpaint कंपनी का है। और मैंने ये पन्नी ले ली है, जो पैकिंग जो में आती है ना, कुछ भी मटेरियल हम ख़रीदे ऑनलाइन मंगाए तो पैकिंग में जो रहता है ना, जो इसका चोट ना लग जाए इसके लिए वो वाली थैली है। अगर आपके पास ये थैली नहीं है, ये प्लास्टिक की पन्नी नहीं है, तो आप अपनी साधारण सी पन्नी भी ले सकते हैं, जो प्लास्टिक की बैग वगैरह आते हैं जो मार्केट जाते हैं वो भी आप ले सकते हैं, या फिर कपड़े का भी इस्तेमाल कर सकते हैं दोस्तों। देखिए इस तरह से पन्नी में आपको कलर लेना है, फिर हल्के हल्के हाथों से दीवार को इस तरह से आपको पंच कर लेना है, जैसे मैं वीडियो में दिखा रहा हूँ बिल्कुल इसी प्रकार आपको कर लेना है दोस्तों। तो दोस्तों ये वीडियो है ना बहुत ही आसान तरीके से आपको समझाते हुए वीडियो बना रहा हूँ दोस्तों, इसलिए हल्की सी कभी-कभार वीडियो बड़ी हो जाती है, लेकिन अगर बड़ी हो जाती है तो बहुत सारे लोग देख नहीं पाते हैं और उस पर व्यूज़ बहुत कम आते हैं। लेकिन जब तक मैं अच्छी तरह समझाते हुए वीडियो नहीं डालता तब तक मुझे डालने में भी मज़ा नहीं आता है दोस्तों। लेकिन दोस्तों मैं आप देखें या ना देखें, लेकिन इस तरह की वीडियो मैं बनाता रहूँगा दोस्तों। तो फिर हमने ये royale play gold colour लिया है, जो एक royale play asianpaint का है। फिर से हमने प्लास्टिक की पन्नी ले ली है और इसको थोड़ा सा हल्के लगाने के बाद इस तरह से दीवार पे हमने पंच कर दिया है। जैसे शुरुआत में बताया है बिल्कुल इसी प्रकार आपको पंच करते हुए आगे बढ़ जाना है। हल्के हल्के दूरी पे इस तरह से गोल्ड वाला पंच करने करना है। और गोल्ड वाला पंच करने के बाद कुछ डिज़ाइन इस प्रकार का लग रहा है। texture बहुत ही शानदार होने वाली है, छोटी सी वीडियो होने वाली है देखो दोस्तों, लेकिन ये वीडियो की texture बड़े बड़े texture को टक्कर देने वाली texture हो जाएगी दोस्तों। देखिए आप अपने हिसाब से, कोई भी हिसाब से, अपने हिसाब से आप कॉम्बिनेशन पे वीडियो बना सकते हैं दोस्तों। देखिए ये दो कलर के लग जाने के बाद ही कितनी शानदार लग रही है, लेकिन फिर भी हमने एक और कलर लिया, ले लिया है, ये भी asianpaint का royale play कॉपर है। आपको भी ये ले लेना है। फिर ये वापस मैंने हमने ये प्लास्टिक की पन्नी ले ली है। फिर फिर से हमने इस तरह से दूर दूर के पंच कर दिया है। आप चाहे तो दो कलर भी रख सकते हैं, चाहे तो आप तीन कलर भी रख सकते हैं। और हाँ, बेस कोट हमने ब्लैक ले लिया था, इस बात का हमेशा ख्याल रखना। बेस कोट वाटर बेस जो ब्लैक वाला आता है हमने वो लिया है। चाहे तो आप ऑयल पेंट के ऊपर भी ये टेक्सचर बना सकते हैं दोस्तों। देखिए इस प्रकार पन्नी लगाने के बाद हमने इस तरह से हल्के हल्के हाथों से पंच कर लिया और शानदार टेक्सचर बनती हुई नज़र आ रही है दोस्तों। देखिए फिर से हमने ये ब्लैक स्प्रे ले लिया है, जो हाफ इंची की मास्किंग टेप लगाई थी उसके बीचों बीच लगाना है और हल्का हल्का साइड पे कलर ब्लैक कलर लग जाएगा तो उससे ही थ्री डी लुक बनेगा दोस्तों। देखिए इस प्रकार मास्किंग टेप के ऊपर आपको स्प्रे कर लेना है। जो ब्लैक वाला मैंने ले लिया, आप चाहो तो वाइट वाला भी ले सकते हैं या फिर अपने हिसाब से और कलर भी रेड वाला या येलो वाला आप इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन ब्लैक के ऊपर ब्लैक है ना, और भी सादा आसानी से लग जाता है और बहुत ही देखने में एक सुनहरा लगता है। देखिए, और फिर मैंने ये ऊपर के कोने में इस तरह से हमने वाइट स्प्रे कर दिया है। वाइट स्प्रे जो ऊपर के कोने में हमने इस तरह से लगाया है दोस्तों। तो ऐसे ही वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और कमेंट करें। आगे कौन किस प्रकार की वीडियो देखना चाहते हैं ये भी कमेंट में बताएं। देखिए दोस्तों, फिर हमने ये मास्किंग टेप जो लगाई थी उसको रिमूव कर दिया। बिल्कुल इसी प्रकार हमने मास्किंग टेप निकाल लिया है। आपको भी इसी प्रकार निकालना है। निकालने के बाद एक छोटा सा प्रोसेस है जो सीक्रेट है, मैं आगे आपको बताऊंगा दोस्तों। देखिए अभी से ही कितनी शानदार टेक्सचर बन के रेडी हो गई है दोस्तों। तो ऐसे ही वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और कमेंट करें। कमेंट में ज़रूर बताना कि आप कौन सी वीडियो, किस प्रकार की वीडियो देखना चाहते हैं। फिर हमने ये देखिए ब्लैक के कोने में हमने इस प्रकार से ब्लैक स्प्रे कर दिया है। थोड़ा ये देखिए, थोड़ा सा फैला के हमने इस प्रकार ब्लैक स्प्रे किया है दोस्तों। फिर हमने ये गाना बजाने वाली सीडी ले ली है और हमने गोल्ड स्प्रे ले लिया है। आप चाहो तो ग्राइंडर पेपर का जो हॉल वाला आता है ना, उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं, या फिर सीडी कैसेट का इस्तेमाल कर सकते हैं, या फिर वो भी आपके पास नहीं है तो एक कागज़ पे गोल राउंड काट लीजिए और फिर इस प्रकार आप स्प्रे कर दीजिए। देखिए मैंने गोल्ड कलर का स्प्रे लिया है, आप चाहे तो वाइट, रेड या कोई भी अपना मनपसंद कलर आप लगा सकते हैं दोस्तों। टेक्सचर तो एकदम शानदार बनेगी दोस्तों, इसकी गारंटी तो मैं देता हूं दोस्तों। बहुत ही आसान समय, बहुत ही कम समय में बन जाती है। ये हमने माचिस की टिल्ली ले ली, जो आग जलाने वाली टिल्ली है। फिर हमने ये दिए जो जलाते हैं उसकी रुई ले ली है। फिर हमने ये सिल्वर कलर लिया है, आप चाहो तो वाइट भी लगा सकते हैं, वाइट कलर भी और भी शानदार लगेगा। लेकिन मेरे पास जो अभी सिल्वर से बनाया था तो सिल्वर मेरे पास बचा हुआ था, हमने ये लगा दिया है। देखिए दोस्तों, ये टेक्सचर बनाने के लिए बहुत ही कम मटेरियल लगता है। सौ एम एल या दो सौ एम एल कलर में ही आपकी पूरी दीवार हो जाती है दोस्तों। तो आपके पास बचा फूचा जो कलर है, कहीं साइड पे काम करे, थोड़ा सा थोड़ा थोड़ा कलर बच गया है, उससे भी इस प्रकार की टेक्सचर आप बना सकते हैं दोस्तों। देखिए ये लग जाने के बाद कितनी शानदार और मनमोहक टेक्सचर लग रही है दोस्तों। देखिए दोस्तों, और दोस्तों एक बात ज़रूर कहना चाहूँगा कि आप किस जगह से है, आप पेंटर हो या पेंटर ना हो, वो थोड़ा कमेंट में ज़रूर बताना। और आप कहाँ कहाँ से वीडियो देख रहे हैं थोड़ा बताना, ताकि मुझे पता तो चले कि मेरी वीडियो कहाँ कहाँ से देखी देखी जा रही है। तो दोस्तों इस प्रकार की वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर देना। और हाँ, अपने माता-पिता का हमेशा ख्याल रखना। इस दुनिया में सबसे बड़ी दौलत होती है अपने माँ और बाप, और माता-पिता की सेवा करोगे तो पुण्य मिलेगा और आपको हमेशा बरकती मिलती रहे दोस्तों। इसी प्रकार की वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और कमेंट करें दोस्तों। जय हिंद दोस्तों।
मेरे तेरी शान पे सदके कोई धन है क्या? तेरी धूल से बढ़ के तेरी धूप से रोशन तेरी हवा पे जिंदा।